दोस्तों नमस्कार। Desh Rojana multimedia, Desh Rojana YouTube channel, Desh Rojana Facebook live आपका स्वागत है। आपके साथ लगातार हम कई मुद्दों पर आपसे लाइव भी चर्चा किया करते हैं और उनको रिकॉर्डेड भी आपके पास आती हैं। कई मुद्दों पर जिनके अंदर की राजनीतिक होते हैं, सामाजिक होते हैं, इन सब पर हम आपसे बात किया करते हैं। आजकल क्योंकि मुद्दा मुख्य राजनीतिक है, इस समय Haryana विधानसभा का जो चुनाव नज़दीक है, तो चुनाव को लेकर के सब कुछ जैसे चुनावमयी है। आप किसी चौपाल पर चले जाएं, किसी चाय की दुकान पर चले जाएं, किसी नाई की दुकान पर चले जाएं, टपरी पर बैठ जाएं, तो आपको राजनीतिक चर्चा जरूर मिलेगी। राजनीति के अंदर जो प्रमुख होता है, जो मुख्य हुआ करता है, हालांकि तमाम राजनेता कहते हैं कि वो जाति पाति की बात नहीं करते, वो क्षेत्रवाद की बात नहीं करते, वो पाल चौपाल की बात नहीं करते, वो गांव और मोहल्ले शहर की बात नहीं करते, यानी कि चाहे प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं सबका साथ सबका विकास, लेकिन आप मान करके चलें जब चुनाव आता है तो चुनाव में सब कुछ होता है। जाति भी होती है, धर्म भी होता है, गोत्र भी होती हैं, पाल भी होती हैं, और उसके आधार पर प्रत्याशियों का चयन होता है, चुनाव में चेहरे उतारे जाते हैं। क्योंकि राजनीतिक दलों का मुख्य उद्देश्य होता है कि येन केन प्रकरेण किसी भी प्रकार से सत्ता में आना। अब जब चुनाव नज़दीक है, जब चुनाव की दस्तक बड़े पास से सुनाई दे रही है, तो ऐसे में तमाम प्रकार के मुद्दे चल रहे हैं और हम आपसे लगातार बात किया करते हैं। और इन्हीं मुद्दों में एक मुद्दा है, इन्हीं मुद्दों के अंदर एक बात है और वो बात है पंजाबी समाज की। haryana के अंदर, haryana की राजनीति में पंजाबी समाज का योगदान, पंजाबी समाज का किरदार, पंजाबी समाज को आगे क्या मिला, पंजाबी समाज को क्या मिलना चाहिए था, इसको लेकर खासकर उन लोगों में जो पंजाबी समाज से जुड़े हुए हैं खासकर चर्चाएं हैं। और जब चुनाव नज़दीक है, मैं आगे बढ़ने से पहले आपको बताऊं कि चाहे वो देश की आज़ादी का दौर हो, जब भारत और भारत से अलग होकर के पाकिस्तान बना, उस समय का दौर हो, और चाहे फिर haryana बनने का दौर हो, पंजाबी समाज का एक अपना अलग महत्व रहा है, पंजाबी समाज की अपनी एक भूमिका रही है। जब देश का बंटवारा हुआ तो उस समय जो विस्थापन का दंश पंजाबी समाज ने झेला लगभग डेढ़ साल तक, आप और हम सभी जानते ही हैं कि उस सबको देखते हुए पिछले दो तीन साल पहले जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 अगस्त को डिक्लेयर किया था विभाजन विभीषिका दिवस, यानी कि उन लोगों को याद करने का जिन्होंने कि विस्थापन के दौरान, बंटवारे के दौरान दंश झेले, जो उस समय कत्लेआम हुआ, जो उन लोगों की जान गई, जिन लोगों पर जुल्म हुए, उस सबको लेकर के, और उसका एक महत्वपूर्ण पार्ट था पंजाबी समाज। जब बंटवारा हुआ तो विस्थापन का जो दंश झेला पंजाबी समाज ने, एक तो वो जो मैंने आपको कहा कि भारत के निर्माण के समय या देश जब अलग हुआ तब, और दूसरा अगर आ जाए इसके अंदर तो फिर दूसरी बात आ जाती है कि haryana जब बना, एक नवंबर 1966 को जब पंजाब से अलग होकर haryana का निर्माण हुआ, तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर उस समय उस समय जब बंटवारा हो रहा था पंजाब का, haryana जब अलग हो रहा था, अगर पंजाबी समाज अपनी मातृभाषा को हिंदी ना लिखता, अगर वो पंजाबी कहता, तो फिर haryana का बनना बड़ा मुश्किल था। इस लिहाज से मैं कह रहा हूं कि चाहे वो देश का बंटवारा हुआ हो, चाहे वो पंजाब का बंटवारा होकर के haryana बना हो, पंजाबी समाज ने अपनी एक महती भूमिका निभाई दोनों बातों में। उसके बाद पंजाबी समाज को क्या मिला यह चर्चा में है। आप इसे कुछ यूं माने कि आज से जो तीन दशक पहले, ढाई दशक पहले का दौर था, तो haryana के अंदर पंजाबी समाज के लगभग 18-20 विधायक बना करते थे, 18 से 20 एमएलए हुआ करते थे। चौधरी भजन लाल जब मुख्यमंत्री थे उन्नीस सौ इक्यानवे से छियानवे के दौरान में, तो आप मानिए कि उस समय लगभग एक दर्जन मंत्री थे haryana के अंदर, बारह मंत्री लगभग पंजाबी समाज के, यानी कि वो दौर था एक। क्योंकि जो haryana के अंदर अगर पंजाबी समाज की आप जाने, मैं आपको पहले एक बात और बता दूं कि पंजाबी समाज के साथ में यहाँ भी एक दोयम दर्जे का व्यवहार हुआ है। जो जनगणनाएं हुई, हालांकि अब हालांकि अब काफ़ी समय से जनगणना नहीं हुई, और अब congress के नेता खासकर राहुल गांधी बड़े लंबे समय से दावा कर रहे हैं जाति जनगणना करवाने का। खैर, जो जनगणना हुई नहीं काफ़ी समय से, लेकिन अगर आंकड़े देखें और पिछली बातों को उठाया जाए तो पंजाबी का मतलब है पंजाबी कल्चर, पंजाबी संस्कृति। मैं आपको बता दूं कि पंजाबी कोई कास्ट नहीं है, पंजाबी कल्चर है, पंजाबी संस्कृति है। और वो लोग हैं जो विस्थापन के दौरान में, यानी कि जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ, तो जब वो पश्चिम पंजाब से इस साइड आए, यानी कि भारत की तरफ हुए, और दूसरी तरफ जब haryana अलग हुआ पंजाब से, तो तो वो लोग जिन्होंने कि पंजाब से खुद को अलग करके अपने आप को हिंदी भाषी दिखाया और हरियाणवी हो गए, haryana बन गया। इस लिहाज से मैं कह रहा हूं कि जब जनगणना होती है तो उसके अंदर पंजाबी समाज के अंदर पंजाबियों में ब्राह्मण भी हैं, पंजाबियों में दलित भी हैं, पंजाबियों के अंदर एससी भी हैं, पंजाबियों में बीसी भी हैं। लेकिन जब गिनती होती है तो लिखा जाता है कि क्षत्रिय और अरोड़ा, यानी कि खत्री और अरोड़ा डाल करके पंजाबी समाज को बांट दिया गया। खैर, मैंने आपको पहले ही कहा था कि चुनाव के दौरान में ये सब बातें चलती हैं और आप मेरे से कितने सहमत हैं या नहीं कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताते रहें। लेकिन ये ज़रूर है कि जो पंजाबी समाज का दायरा होना चाहिए था वो धीरे धीरे कहीं घटता गया।
मैं आपको बताऊं तो अगर पंजाबी समाज के अंदर, haryana के अंदर क्या-क्या रहा, तो गुलजारी लाल नंदा देश के प्रधानमंत्री बने, दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री। और अगर त्याग और संघर्ष उनका देख लें तो जब गुलजारी लाल नंदा जी का जब निधन हुआ था तो उनके पास रहने के लिए घर नहीं था। अगर आप त्याग, ईमानदारी और तपस्या की मिसाल देखना चाहते हैं तो फिर जीएल नंदा को देख सकते हैं, गुलजार नंदा जी को। मैं ये समझता हूं कि वो पंजाबी समाज के संरक्षक थे, आप पंजाबी समाज के पुराने बुजुर्ग थे और उसके बावजूद उन्होंने सर्व समाज को साथ लेकर के एक मिसाल कायम की। अगर आगे देखते हैं तो फिर भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता डॉक्टर मंगल सेन, स्वर्गीय डॉक्टर मंगल सेन, उन्नीस सौ सत्तासी में चौधरी देवीलाल के साथ haryana के उप मुख्यमंत्री थे। पंजाबी राजनीति के पुरोधा थे डॉक्टर मंगल सेन भी। ये बड़े नेता जो हुए दोनों, अगर इनसे मैं कहूं कि आगे जब सीख लेकर के, आगे इनसे प्रेरणा लेकर के जो अगली पीढ़ी शुरू हुई या इनके साथ राजनीति करने वाले लोग थे। अगर हम डॉक्टर मंगल सेन की बात करेंगे तो फिर बात उन्नीस सौ बयासी के दौर की भी आएगी, उन्नीस सौ सत्तासी की भी आएगी, और उस समकक्ष के अगर नेताओं के आप नाम लेते चलें तो फरीदाबाद से विधायक हुआ करते थे एकाग्र चंद चौधरी, एसी चौधरी। पलवल से विधायक बने थे सुभाष कत्याल। सिरसा से विधायक हुआ करते थे लक्ष्मण दास अरोड़ा, मंत्री थे सभी लोग ये, या चौधरी देवीलाल सरकार में या उसके बाद चौधरी भजनलाल सरकार में, उन्नीस सौ बयासी, सत्तासी, इक्यानवे ये दौर में आपको बता रहा हूँ। और उसके बाद देखें तो धर्मवीर गाबा हुआ करते थे, चौधरी धर्मवीर गाबा गुड़गांव से। आप देखें तो सरदार हरपाल सिंह हुआ करते थे। आप अगर आगे चलें तो बलबीर पाल शाह हुआ करते थे। आप आगे चलें तो विज साहब थे, वहाँ से अपना पानीपत से विधायक थे। बहुत बड़े बड़े नाम थे, लक्ष्मण दास अरोड़ा, हर सरदार हरपाल सिंह, एसी चौधरी, धर्मवीर गाबा, अमीर चंद मक्कड़, ये तमाम नाम, ये वो नाम थे जो पंजाबी समाज के पुरोधा थे। अशोक अरोड़ा इंडियन नेशनल लोकदल के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे, haryana विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे, आजकल congress के अंदर हैं। सुरेंद्र मदान उस समय मंत्री थे, कांति प्रकाश भल्ला उस समय मंत्री थे, ये कई नाम थे। चौधरी रामलाल थे, करनाल से विधायक थे। ये बहुत सारे नाम हैं कि जिन्होंने पंजाबी राजनीति को आगे बढ़ाया। वो राजनीति चलती रही और इन सबके साथ जब इन सब लोगों के राजनीति के अंदर बड़े नाम रहे, और सबसे प्रमुख बात आपको मैं बताता चलूं कि ये तमाम जो नाम आपको मैं बता रहा हूं, इन सब नामों ने पंजाबी समाज को एक ऐसी छत बना दिया जिसके साथ सब मिलकर के रहते थे। कहते थे कि पंजाबी कहीं भी मिल जाएगा, यानी कि राज बब्बर कहा करते हैं, वो भी पंजाबी नेता हैं, गुरुग्राम लोकसभा से कैंडिडेट थे, वो कहा करते हैं कि पंजाबी is equal to आलू, यानी कि कहीं भी मिला लो सब जगह मिक्स हो जाएंगे। तो पंजाबी कल्चर, पंजाबी संस्कृति ऐसी रही कि कहीं भी मिक्स हो जाते थे। और उन्नीस सौ इक्यानवे वाला दौर जो मैंने बताया, उन्नीस सौ इक्यानवे से छियानवे तक का, उन्नीस सौ छियानवे में चौधरी बंसीलाल की सरकार बनी, फिर उसके बाद ओम प्रकाश चौटाला जी आए, फिर उसके बाद हुड्डा साहब आए। ये धीरे धीरे पंजाबी समाज का रुतबा कम हुआ।
जो अगर पुराने लोग हैं या जिनका इंटरेस्ट रहता है खासकर पॉलिटिक्स में, तो वो याद करें, आप लोग याद करें कि चाहे राजनीतिक दल कोई भी रहा हो, चौधरी बंसीलाल ने पंजाबी समाज को लेकर पुरुषार्थी प्रकोष्ठ बनाया अपनी पार्टी के अंदर, haryana विकास पार्टी के अंदर, और ये कहा कि पंजाबी is means पुरुषार्थी, यानी कि जिन्होंने अपने पुरुषार्थ से अपने आप को साबित किया। चौधरी भजन लाल तो खुद कहा करते थे कि मैं तो भैया आधा पंजाबी हूँ, पंजाबी समाज से हूँ, मैं भी पाकिस्तान से ही आया हूँ जब बंटवारा हुआ। उसके बाद अगर देखें तो चौधरी देवीलाल जी ने भी अपने साथ में कई ऐसे चेहरों को जोड़ा जोड़ा, सुभाष कत्याल को लें, सुरेंद्र मदान को लें, कांति प्रकाश भल्ला को लें, कई बड़े नाम अपने साथ जोड़े। डॉक्टर मंगल सेन उनके साथ तुम मुख्यमंत्री थे। उसके बाद एक वो दौर आया, मैं आपको बताता चलूँ कि 2009 के बाद में जब haryana में congress की सरकार थी तो उस समय haryana के अंदर शुरू हुआ पंचनद स्मारक समिति का आंदोलन, और जिसके तहत आप मान लें कि आज जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विभाजन विभीषिका दिवस का मनाने का ऐलान किया, तो वो पंचनद के बैनर तले पंजाबी समाज के कई बड़े नेता थे, जिनमें आज सुभाष सुधा भी हैं, haryana के लोकल बॉडी मिनिस्टर हैं सुभाष सुधा, वो पंचनद स्मारक समिति के haryana के अध्यक्ष हुआ करते थे। एक अलग जगाई उन्होंने कहा कि haryana को अपना हक चाहिए, haryana के पंजाबियों को अपना हक चाहिए, और वो सामाजिक आंदोलन से चल करके राजनीतिक आंदोलन तक पहुंचा। और उसके बदले में हुआ ये कि मनोहर लाल haryana के मुख्यमंत्री बन गए। भारतीय जनता पार्टी की जब 2014 में सरकार आई तो भारतीय जनता पार्टी ने देखा कि haryana का एक बड़ा तबका, यानी कि जो पंजाबी कल्चर वाला तबका है, उसको साधते हुए मनोहर लाल को बना दिया haryana का मुख्यमंत्री। मनोहर लाल haryana के मुख्यमंत्री हो गए। मैं इसमें अगर गहराई से जाऊंगा तो बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो हो जाएगा कि मनोहर लाल के बनने से पंजाबी समाज को कितना नुकसान और कितना फ़ायदा हुआ, मनोहर लाल कितना पंजाबी समाज की अपेक्षाओं अपेक्षाओं पे खरे उतरे, मनोहर लाल से जो पंजाबी समाज की सोच रही होगी। मैं आपको बताता चलूं, जो पंचनद स्मारक समिति का आंदोलन चला, स्वामी धर्मदेव उसके पुरोधा थे। पटौदी के हरि मंदिर आश्रम के जो संचालक हैं स्वामी धर्मदेव, वो उसके बड़े कर्ता धर्ता थे और उनके साथ में और कई लोग जुड़े। डॉक्टर राम आहूजा हुआ करते थे, आज भी हैं, आज भी हैं सभी लोग ये, आप इनसे बात कर सकते हैं। और मेरा भी प्रयास रहेगा कि इस वीडियो के बाद में मैं आपके साथ में उन तमाम शख्सियतों से मुलाकात कराया करूंगा कि जिन लोगों ने इस आंदोलन को चलाया था या जिन लोगों ने पंजाबी और पंजाबियत की बात की थी। तो अगर आगे चलते हुए मैं आपसे जो बात कर रहा हूँ, जब आगे बढ़ते हैं तो फिर मनोहर लाल के रूप में haryana को पहला पंजाबी मुख्यमंत्री मिल गया। अनिल विज के रूप में एक विस्फोटक नेता मिल गया, विस्फोटक नेता मानता हूं उनको मैं, कि जो कहीं अपनी बात को दबंगई से कह दे वो अनिल विज उसका नाम है। अनिल विज उसके बाद में haryana सूबे के गृह मंत्री भी हुए, हेल्थ मिनिस्टर भी हुए, लोकल बॉडी मिनिस्टर भी हुए, कड़े कई बड़े पद हुए। 2014 24 मार्च 2024, 12 मार्च 2024 मनोहर लाल की रुखसती हो गई haryana से। और haryana से हालांकि वो सेंटर में मिनिस्टर हैं, लेकिन जो मुख्यमंत्री का जो औरा होता है उसके सामने सारे जो एक पुरानी कहावत है, पुराने लोग कहा करते हैं कि तीन चीज़ मेन होती हैं, डीएम, सीएम और पीएम। यानी कि डीएम का मतलब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जिलाधीश, सीएम मुख्यमंत्री और पीएम प्रधानमंत्री, ये तीन ही एम है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि मनोहर लाल की रुखसती हुई, मनोहर लाल पहुंचे सेंटर के अंदर, आज केंद्र सरकार के छठे सातवें आठवें नंबर के वजीर हैं और उनकी तरफ भी लोगों का निगाह है, खासकर पंजाबी समाज के लोगों की, कि जो मुख्यमंत्री भी रहे और आज सेंटर में बड़े ओहदे पर हैं, उनकी तरफ भी निगाह है। अब जो मैं आपसे बता रहा हूं कि अगली क्या, अगली क्या बात, मनोहर लाल और अनिल विज, ये जो दोनों बड़े चेहरे पंजाबी समाज के थे, अब ये दोनों मनोहर लाल सेंटर में चले गए और अनिल विज मंत्री भी नहीं बने, वो मंत्री पद से भी बाहर हो गए और इस समय वो एकमात्र विधायक हैं। घूमते तो बहुत हैं, लेकिन जो उनका औरा है, हालांकि अनिल विज चाहते थे कि उनको प्रदेश अध्यक्ष बना दिया जाए, चाहते थे उन्हें संगठन में कहीं उनका और बड़ा इस्तेमाल हो, लेकिन अब केवल विधायक बनकर रह गए वो। और अब जब बात आ रही है, अब 2024 का चुनाव है और उस चुनाव के अंदर आपने कई वेबसाइट्स पर पढ़ा होगा, कई Social Media प्लेटफॉर्म्स पर आप देख रहे होंगे कि 32% वाला जो ये मसला है, इसको यानी कि पंजाबी समाज को जो बीजेपी की तरफ चला गया था, उस पर निगाह है congress की। और इस वीडियो में आपसे ही बात करूंगा कि पूरे haryana के अंदर अगर मैं बात ये करूं कि बीजेपी से नहीं मिला तो congress से भी क्या मिला, बात तो ये भी आएगी। पंजाबी समाज को अगर भारतीय जनता पार्टी से उनके जो हकूक़ को कह रहे थे कि वो उन्होंने पूरा समर्थन दिया, 9 टिकट मिले पंजाबी समाज को, जो कभी 20 विधायक हुआ करते थे। दक्षिण haryana, दक्षिण haryana में पंजाबी समाज को अगर देखें तो भारतीय जनता पार्टी ने केवल एक सीट दी, केवल ओनली वन, सीमा त्रिखा, जो पंजाबी ब्राह्मण समाज से आती हैं। अगर खत्री अरोड़ा की बात करें तो उसमें भी वो उस सांचे में फिट तो नहीं है, लेकिन जो मैंने कहा कि पंजाबी संस्कृति है, कल्चर है, और इसके अंदर पंजाबी समाज में दलित से लेकर ब्राह्मण तक सभी लोग आते हैं। सीमा त्रिखा को टिकट मिला, सीमा त्रिखा विधायक भी बनी और आजकल नायब सरकार में वजीर हैं। दो बार विधायक बनी, मंत्री पद का नंबर उनका नहीं आया था, लेकिन अब फिलहाल वो वजीर है, अंतोगत्वा उनको मंत्री पद मिल गया। दक्षिण haryana के अंदर 28 विधानसभा की सीटें हैं लगभग। दक्षिण haryana के अंदर मैं आपको लोकसभा वाइज अगर गिन दूं तो फिर भिवानी की लोकसभा सीट, गुरुग्राम की लोकसभा सीट और फरीदाबाद की लोकसभा सीट, ये तीनों दक्षिण haryana का हिस्सा हैं। और इनके साथ में जो 28 इसलिए कहा कि रोहतक की कोसली विधानसभा सीट भी दक्षिण haryana में आती है। दक्षिण haryana के कई बड़े शहर हैं जहां पंजाबी संग बहुतायत में हैं।
फरीदाबाद को ले आप तो फरीदाबाद के अंदर पचास हज़ार से ज़्यादा, साठ हज़ार से ज़्यादा मतदाता पंजाबी हैं। फरीदाबाद की बड़खल विधानसभा सीट है, वहाँ पर सवा लाख के आसपास पंजाबी मतदाता हैं। बल्लभगढ़ के अंदर पंजाबी मतदाता वहाँ के चुनाव को प्रभावित करते हैं। उसके बाद पलवल आए तो पलवल में बड़ी संख्या में पंजाबी मतदाता हैं। आगे चलें तो फिर गुरुग्राम के अंदर लगभग जो टोटल मतदाता है उसका लगभग लगभग 60 परसेंट पंजाबी मतदाता हैं, यानी कि लगभग वह पौने चार लाख बताए जाते हैं, जिनमें से दो पौने दो लाख अकेले पंजाबी वोटर हैं। उसके बाद गुरुग्राम के बाद आए तो सोहना में पंजाबी वोटर है, उसके बाद आप चलें तो पटौदी में पंजाबी मतदाता हैं, रेवाड़ी में पंजाबी मतदाता बड़ी संख्या में हैं, कोसली के अंदर पंजाबी मतदाता हैं, नारनौल में है, महेंद्रगढ़ में है। इस सारे में अगर आप चलें इन चार लोकसभाओं में, भिवानी के अंदर पंजाबी मतदाता बड़ी संख्या में है। अगर आप सबको देख के चलें, इन नौ जो तीनों लोकसभा सीट मैंने आपसे कही हैं, जिनके अंदर कुल मिलाकर के लगभग साठ लाख से ज़्यादा वोट होंगी, अगर आप इसमें मान करके चलें तो 10 लाख के आसपास पंजाबी मतदाता है, यानी कि 15 परसेंट के आसपास। और जब टिकट की बात आती है तो केवल एक बीजेपी की तरफ से, और congress से वो भी नहीं, congress ने तो वो भी नहीं दिया। और अब क्योंकि चुनाव नज़दीक है और ध्यान है, लोग देख रहे हैं, अगर मैं आपसे कहूं कि पंजाबी नेता कितने हैं, क्योंकि जो हमारे मैंने आपको सारे नाम गिनवाए थे, मनोहर लाल अनिल विज से लेकर के और लक्ष्मण दास अरोड़ा एसी चौधरी तक, यानी कि 1980 के दशक वाले नेताओं से लेकर के और अब 2020 वाले दशक तक, इन चार दशक में पंजाबी समाज की जो अगली पीढ़ी है, नेताओं से जवाब तो मांगेगी ज़रूर कि अगर उनका नेतृत्व नहीं बन पा रहा तो उसके पीछे रीज़न क्या रहा। मैं आपको बताता चलूं कि इस समय अगर देखें तो पंजाबी समाज से जो टिकट मांगने वाले लोग हैं, जो राजनीति में दावेदारी करने वाले लोग हैं, जिनको चाहिए कि हमें हमारा हक मिल जाए, तो मांगने वाले भी बहुत ज़्यादा लोग दिखाई नहीं पड़ते आज। फरीदाबाद की विधानसभा सीट है ओल्ड की, तो वहाँ पर प्रवेश मेहता को टिकट दिया था भारतीय जनता पार्टी ने 2009 के चुनाव में, जब बीजेपी की कोई कुव्वत बहुत अच्छी नहीं थी। उस समय आनंद कौशिक चुनाव जीत गए थे congress के। 2014 और 2019 में किनारे कर दिया गया। प्रवेश मेहता इस समय आम आदमी पार्टी से टिकट मांग रहे हैं। बसंत विरमानी है, वहाँ पर बड़े नेता हैं, उद्योगपति हैं। अब की बार उन्होंने भी congress के टिकट के लिए, जहाँ तक मेरा अनुमान है, जहाँ तक मुझे पता है, बसंत विरमानी ने आवेदन किया है। बसंत विरमानी पहले भी तैयारी करते थे, अब की बार फिर आवेदन किया है। कुछ और नाम हो सकते हैं शायद फरीदाबाद के अंदर जो मेरी नज़र में नहीं है, लेकिन ये दो नाम मुझे ज़रूर ध्यान है। फरीदाबाद पंजाबी मेजोरिटी सीट है। आगे आए बड़खल विधानसभा सीट, सीमा त्रिखा यहाँ से विधायक है, लेकिन congress से यहाँ पर जब से विधायक विधानसभा की सीट बनी, यहाँ पर चौधरी महेंद्र प्रताप दो बार कैंडिडेट हुए और एक बार उनके बेटे विजय प्रताप कैंडिडेट हुए। अब की बार congress से यहाँ पर पाँच छः लोग टिकट की दावेदारी कर रहे हैं। कल मैंने आपको मिलवाया था, भारत अरोड़ा मेरे साथ थे, सुरेंद्र अरोड़ा यहाँ पर हैं, यहाँ पर भुवनेश धिंगड़ा जो स्वर्गीय पार्षद है, उनके भाई हैं योगेश धिंगड़ा, और भी दो तीन नाम मुझे बताए गए थे कि और भी नाम तीन चार और भी ट्राई कर रहे हैं। अगर भारतीय जनता पार्टी से देखें तो फिर वह सीमा त्रिखा है ही, वो पंजाबी ब्राह्मण मैंने बताया था आपको। राजीव जेतली भी ट्राई कर रहे हैं यहाँ पर, वो भी पंजाबी ब्राह्मण समाज से आते हैं। और अगला देखें तो यहाँ पर फिर एक युवा नेता भी हैं, वो भी काफ़ी पिछले विधानसभा टिकट में मांगते थे और अब की बार भी ट्राई में हैं। आगे आए तो बल्लभगढ़ कोई नेतृत्व नहीं है। अगर पलवल की बात करें तो बीजेपी से ज़रूर ट्राई कर रहे हैं सुभाष कत्याल, जो पूर्व मंत्री थे, उनका बेटा राजीव कत्याल वो ट्राई कर रहा है, भारतीय जनता पार्टी के टिकट की दावेदारी कर रहे हैं। आगे चलें तो फिर रेवाड़ी में मुझे कोई दिखाई नहीं पड़ता, वंदना पोपली आई तो हैं लेकिन मुझे कोई दिखाई पड़ता नहीं कि जो टिकट की दावेदारी कर रहा हो। congress से वहाँ पर चिरंजीवी राव होंगे और भारतीय जनता पार्टी से कोई कैंडिडेट कोई भी हो, लेकिन मुझे दिख नहीं रहा कोई पंजाबी नेता कर रहा हो। गुरुग्राम की बात करें तो गुरुग्राम में मोहित ग्रोवर पिछले बार कैंडिडेट हुए थे इंडिपेंडेंट। मोहित ग्रोवर की तैयारी में इस समय भी इंडिपेंडेंट काम कर रहे हैं। उनकी ट्राई ज़रूर है कि उनको बीजेपी या congress कहीं से कोई बात बने तो वो वहाँ से दावेदारी अपनी कर लें। धर्मवीर गाबा लंबे समय तक यहाँ के विधायक रहे और ज़मीन से जुड़े हुए नेता रहे स्वर्गीय धर्मवीर गाबा। अगर यहाँ पर देखते हैं तो फिर एक बोधराज सीकरी का नाम कल भी चर्चा चल रही थी किन्हीं सज्जन के साथ मेरी, तो बोल रहे थे वहाँ के प्रमुख इंडस्ट्रियलिस्ट हैं गुरुग्राम के। अब ये छः सात नाम, इनके अलावा कहीं कोई नाम दिखाई नहीं पड़ता। अब बड़ी बात यह कि जो 32 परसेंट वाला स्पेस है पंजाबी समाज का, उसको फिल करने के लिए बीजेपी और congress इन दोनों पार्टियों के पास पॉलिसी क्या है। और मैं आपको बताता चलूं कि ये जो मैं आपके साथ वीडियो शेयर कर रहा हूं या कई जगह आप पढ़ रहे होंगे, तो एक वीडियो मैंने आपके साथ पहले भी शेयर किया था। उस वीडियो के अंदर haryana के जो congress के कद्दावर नेता हैं करण सिंह दलाल, वो कह रहे थे कि अगर पंजाबी समाज की अनदेखी हुई तो फिर congress को भुगतना पड़ेगा उसका परिणाम। तो इसलिए क्योंकि वो बात चली और ये मुद्दा ताज़ा हो गया, इसलिए मैंने आपके साथ आज ये वाला वीडियो शेयर किया है। आने वाले दिनों में मैं आपको पंजाबी समाज के उन नेताओं से जिन्होंने कि आंदोलन किए, जिन्होंने पंजाबी सम्मेलन किए, जिन्होंने यहाँ तक किया कि जिस सब की बदौलत मनोहर लाल का नंबर लगा, वो सब लोग क्या सोचते हैं, चाहे वो इसी चौधरी हैं, चाहे वो सुभाष कत्याल हैं, चाहे वो फतेहाबाद से संतराज मेहता हैं, चाहे आध्यात्मिक गुरु स्वामी धर्मदेव महाराज हैं, उनसे भी मिलूंगा और इन सबसे आपकी बातचीत कराएंगे, बताएंगे कि आखिर उनके मन में चल क्या रहा है और आगे क्या होना चाहिए। मैंने आपको वीडियो के शुरू करते हुए कह दिया था कि चुनाव के अंदर पाल, गोत्र, बिरादरी, समाज ये सब कुछ चलता है। आज मैंने आपसे बात की है विधानसभा वाइज, तो हम अलग अलग बात आप, आपसे करते हैं कि इस पाल का, इस क्षेत्र का, इस जाति का, इसका समीकरण ज़्यादा बन रहा है। आज आपसे मैंने खासकर haryana और उसके साथ स्पेशली दक्षिण haryana की बात की है। आगे आपसे इसी प्रकार के वीडियोज़ में मैं मिलवाया करूंगा लोगों को और आपसे उनसे भी सीधी बात कराऊंगा।
आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं और इसी प्रकार के वीडियोस अपडेट्स के लिए लगातार हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।